दोसों सुवागत है आप सबका आजकी वीडियो भहुत ही खास है आजकी वीडियो में आप सबको जवाड़ी वाईपास से तिल्वाड़ा बजार जब आप लोग किदार घाटी के ले जाएंगे न, किदार ना चारधा में आतरा पे, तो रुदरक्व्याग से तिलवाड़ा बजार के बीच में, जो राश्टर राजमार के नैश्ञ आयवेई, उस पे चारधाम औलवेदर रोड़ का, तिलवाड़ा किदार घाटी को छो र आप यहाँ पर क्या चेंजेस आ गए वह आपको साफ साफ वीडियो में देखने को मिलेगा पिछले एरके कंपेरिजन में होग आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आएं पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं स्वागत है आप सबका अगर आपको वीडियो अच्छे लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड सरकल में मेरी वीडियो को शेर कीजिएगा यहाँ से तिलवाड़ा बजार की दूरी 11 किलो मिटर की दूरी है और 30 से 35 मिनट का समय लग जाता है पहुचने में बाइपास को क्रॉस करने के बाद आपको पूरे रुदरपया घाटी का सिनेरिक वीव देखने को मिलता है जो भी आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है आप जो नीचे देख रहे हैं यह संगम पॉइंट है मंदागनी और अलगनन्दा नदी का यहाँ पर संगम इस्ताल है उसके बाद अलगनन्दा नदी आपके स्रिनगर घाटी को चले जाती है तो दोस्तों सुरुआत करते हैं 2020 से 2020 में हमने सड़्डियों के टाइम पर ट्रैवलिंग की थी और उस ताइम पर आप सबके लिए इस वाले रूट की वीडियो रिकॉर्ड की थी कुरुना काल के बाद जब आपका लॉकडाउन खुला था तो उस ताइम पर यहाँ पर कटिंग का कारियर चल रहा था चारदाम और यहाँ पर जोरूरी भी था यातरी सरदालों लोगों को और लोकल एरिया के पीपल लोगों को घंटो जाम के दिकत फेस करनी पड़ती थी क्योंकि यहाँ पर रोड बहुत पतली थी न और उपर खड़ी पहनी चटान है और यहाँ पर मनदागी नदी का एक्सिडेंट रोड एक्सिडेंट का खतर भी बना रहता था क्योंकि बरसात के टाइम पर यहाँ पर बहुत ही जाद इस्तिती खराब हो जाती थी इसलिए यहाँ पर कटिंग का कारिया किया गया रोड को वाइडन किया गया और अब आप जो नेक्स पोर्शन आएगा न वीडियो का दो अजार पाईस वाला लेटेस वी तो दूसरी तरब की काड़ियों को क्रॉस करना दिया जाता था इससे क्या होता था कारिया भी होता था और नैशल हाईवे पर जाम की स्थिती भी उपन नहीं होती थी बहुती हाड माउंटेन रॉक एरिया है यहां पर पर सक्सिस्फिली कारिक कर दिया गया यहां से और कुंड तक आपका राष्ट्य राजमार्क मंदागरी नदी के किनारे किनारे आगे की तरफ बढ़ता है किदार घाटी की तरफ किदाना धाम के लिए जब आप लोग यात सर्दियों में गर्मियों में और बर्सात में पहाड़ों में सफर करने में बहुत ज़्याद अंतर है बर्सात में यहां पर ट्रेवलिंग करना इसी रूट पे एक चुनौती पूर्ण हो जाता है और कि रोड़ जाम और पत्थर गिनने का खत्रा बना रहता है तो आप लोग इसका भी ख्याल रखेएगा तो दोस्तों अब बाद करतंध दोस्तों जाता है है कि भी खिपेगवं है झाल कि पूला है कर अचल जाता है कि घड़् के खिर से थिज। की में जाता है को पूला है क sapphire को उला है तो दोस्तों अब बात करते हैं 2022 की हम लोगों ने परसुहीं ट्रेवलिंग किये और आप सबके लिए यहां की लेटेस्ट वीडियो रिकॉर्ड किये अब आपको उसी चेगा पर ले जाया जा रहा है जो आपको पिछली पूर्फशन में दिखाया गया आप लोग खुदी देखें और कितना चेंजेस आ गया है खुदी वीडियो देखकर कंपेर कर सकते हैं जब आप लोग चार दाम या तरह पे जाएंगे तो याद कीजिएगा मैंने वीडियो बनाई थी आप सबके ले इस वाले रूट की अभी हमें रुदर प्याग होते हुए जा रहे हैं और वो सामने जो आप रस्ता देख रहे हैं वो बाइपास वाला है नदी के उस पार तो जो लोग रिसी केस से आते हैं गंगोतरी या मिनुतरी थाहम से वो उस वाले रस्ते से होते हुए आते हैं रुदर प्याग बजार अब हम जा रहे हैं किदानात गाटी में किदार गाटी है यह तो यहाँ पर जो आपको रिवर्ड देखने को मिल रही है मंदागनी नदी है किदानात हमसे आ पड़ता आपको रुद्र प्याग बजान नहीं आना पड़ता तो सामने वहां से उदर से होते हुए यहां पर फिर ब्रीज है इस ब्रीज से हो कनेक्ट हो जाता है इस वाले राष्टे राजमार्क में तो उसकी जलग भी मैं आपको दिखा रहा हूं तो आपको अगर रुद्र प्याग बजान नहीं आना है कि जाना दाम जाना है तो जवाडी बाइपास से नीचे से होते हुए और आप लोग बाइपास गाड़ी चलाने में मजा आ रहा है आप खुदी चेंजेस देखने को मिलेंगे जब आप लोग यातरा पे आएंगे न आप लोग बुलेंगे यहां पर बहुत चेंज आ गया है तो अभी अभी हमने रुद्र प्याग बाइपास ब्रिज को क्रॉस कर दिया है आप हम जा रह है राइट हैं साइट पर नीचे पर आपकी मंदा अगनी नदी है तो एक टाइम पर एक तरफ की गाड़ी क्रॉस कर पाती थी चारदाम ओल वैदर रोड का कारियर तीरी बती से चला और हमें काफी चेंजेस देखने को मिले रोड काफी वाइडन हो गई है और आपको जो य पूश्किल था पर हो गया मतलब अब भूत ही चेंजेस दिख रहे हैं और अच्छा लग रहा है यह देखिए आप खुद ही देखिए रोड कितने अच्छी दिख रही है तो फूरी आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे केदार घाटी में हम जा रहे हैं तिलवाडा की तर बढ़ता है एकम समतल है रोड आपको मेरिन ट्राइव जैसा फील आएगा कुंड के बाद आपके चड़ाई सुरू होती है तो वहां तक तो आप लोग मैं आप लोगोसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी आपके पड़ाव आते हैं सहर आते हैं वहां पर आप बजारों मे अरामसे गाड़ी चलाइएगा ओड़। कर दो कर दो रुदर प्रयाग से जब आप चोपता के लिए जाएंगे उखी मट के लिए जाएंगे या फिर किदारना धाम के लिए जाएंगे तो बीच में जो मुख्या बजार आपको देखने को मिलते हैं नैशल हाईवे पे उसके बारे में बात होगी तो दोस्तों सुरुआत करते हैं जब आप रुदर प्रयाग से आगे की तरफ पढ़ेंगे तो जो सबसे पहला मुख्या बजार आपको देखने को मिलेगा वो है तिलवाडा बजार अभी आपको जो वीडियो में दिखाया जा रहा है यह तिलवाडा बजार है रुदर प्रयाग से 11 किलो मेटर दूरी पर आगे की तरब यह जगा इस्तित है बहुत ही खुर्सूरत जगा है और 25 मिनट का समय लग जाता है यहां पहुचने में मंदागनी नदी के किनारे यह मुख्य बजार इस्तित है और यहां से एक रोड डायवर्ट हो जाती है आपकी मयाली के लिए मयाली हर्याली आप यहां से फिमस हर्याली देवी का मंदिर आगे जाके आप वहां भी जा सकते हैं झाल बार इस तो जाने दो कि मदागनी आपकी में भी जापनी जा चाहते हैं आपकी आपकी में पहां से लिए प्तित हैं झाल झाल तो दोस्तों मिलते हैं आप सबको नेक्स वीडियो में बहुत सारा प्यार देने के लिए सपोर्ड देने के लिए मेरा साथ देने के लिए वीडियो देखने के लिए लाइक करने के लिए कमेंट करने के लिए शेर करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जै देभ झाल झाल